हेलो स्टूडेंट, स्वागत है आप सबका और एक नए वीडियो में। तो बच्चों, हम लोग पढ़ रहे थे स्टैंडर्ड 7 का चैप्टर नंबर 2 और ये इसका थर्ड पार्ट है और आज हम डिस्कस करने वाले हैं about the human digestive system. तो बच्चों, ये वीडियो जो है वो थोड़ा सा लंबा होने वाला है, हालांकि ये लंबे वीडियो में भी ये कंप्लीट नहीं हो पाएगा। तो हम लोग जो है इसको आराम से पढ़ेंगे, धीरे धीरे पढ़ेंगे, बट कंप्लीट पढ़ेंगे बच्चों। तो जब भी, भी human digestive system का बात आता है तो ये होता कैसे है, हो गया, जो हम लोग खाना खाते हैं ये हमारे बॉडी में कैसे step by step breakdown होता है, कैसे एब्जॉर्प्शन होता है, कैसे एसिमिलेशन होता है, ये सारा का सारा हम लोग बात करने वाले हैं। तो अगर human digestive system का बात किया जाए बच्चों, इसका स्पेशली दो पार्ट्स होते हैं। एक होता है आपका क्या, एलिमेंट्री कैनाल, और कुछ ग्लैंड्स प्रेजेंट होते हैं। हो गया, तो एक होता है एलिमेंट्री कैनाल और कुछ डाइजेस्टिव ग्लैंड्स प्रेजेंट होते हैं जो कंप्लीट करते हैं हमारे human digestive system को। ये बात समझ में आ गया। तो अभी बात आता है कि ये एलिमेंट्री कैनाल होता क्या है, और आप सबको या फिर हमें भी, हम लोग भी पहले वाले वीडियो में पढ़ चुके हैं कि क्या होता है। हमारा जो रहता है, हम लोग का जो इंजेशन होता है ये कहां से स्टार्ट होता है, हमारा माउथ से स्टार्ट होता है। वो generally start our ingestion process, या फिर हम लोग जो है खाना माउथ से खाते हैं और जो कुछ भी आपका वेस्ट प्रोडक्ट बच जाता है वो सारा का सारा क्या होता है, हमारे एनस से जो आपका बाहर रिलीज हो जाता है। जो अनडाइजेस्टेड फूड होते हैं ये सारे के सारे एनस से निकल जाते हैं। तो ये माउथ से लेके एनस तक फूड जहां जहां से पास करता है बच्चों, इन्हीं को क्या कहा जाता है, एलिमेंट्री कैनाल बोल के कहा जाता है। ये एक मस्कुलर होलो ट्यूब रहता है बच्चों, हो गया। और अगर एडल्ट में बात किया जाए, नॉर्मली इसका लेंथ कितना होता है आपका, स्पेशल अगर एडल्ट में देखा जाए तो उसका 8 टू 9 मीटर लेंथ होता है बच्चों। इसका लेंथ का अगर बात करते हैं तो 8 टू 9 मीटर का लेंथ है और ये मस्कुलर होलो ट्यूब होता है। हालांकि सबका अलग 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 तरह का आपका शेप साइज होता है। तो ये फ्रॉम माउथ से लेके एनस तक, यहां से लेके बच्चों यहां तक पूरा का पूरा जहां जहां फूड पास करता है उसी को ही क्या कहा जाता है, एलिमेंट्री कैनाल बोल के कहा जाता है। तो इसका लेबलिंग हम सबको आना चाहिए बच्चों, क्योंकि ये बहुत बार पूछ लेता है। हो गया। तो सबसे पहले माउथ, ये वाला पार्ट जो होता है हमारा क्या, माउथ, या फिर इसका अलग नाम होता है क्या, Buccal Cavity भी बोल के इसको कहा जाता है। Then उसके बाद क्या होता है, ये जो लॉन्ग ट्यूब आप देख पा रहे हो बच्चों, इसको क्या कहते हैं, इसोफेगस या फिर फूड पाइप, ओसियोफेगस भी कभी-कभी कहा जाता है। तो ये पार्ट को क्या कहते हैं, ओसियोफेगस, इसोफेगस या फिर फूड पाइप कहते हैं। जस्ट थोड़ा सा नीचे जो चेस्ट शेप स्ट्रक्चर आपको दिख रहा है, इसको क्या कहा जाता है, this is known as the stomach, इसको स्टमक कहा जाता है बच्चों। Then next, stomach के नीचे हमारे पास क्या आता है, स्मॉल इंटेस्टाइन। हालांकि नाम का ही स्मॉल है बच्चों, बट ये द लॉन्गेस्ट पार्ट होता है हमारे digestive system का। स्मॉल इंटेस्टाइन के बाद हमारे पास क्या आ जाता है बच्चों? लार्ज इंटेस्टाइन। ये वाला पार्ट है आपका लार्ज इंटेस्टाइन। इसके बाद हमारे पास आता है क्या? रेक्टम। ये वाला पोर्शन जो होता है आपका रेक्टम। और फाइनली जहां से हमारा अनडाइजेस्टेड फूड बाहर निकलेगा उसी को क्या कहते हैं बच्चों? इसी को एनस कहा जाता है। तो ये पूरा का पूरा जितना भी आप लोग यहाँ पे देख पा रहे हो, माउथ हो गया, इसोफेगस हो गया, stomach, small intestine, large intestine, इन सबके बारे में हम डिटेल्सली पढ़ने वाले हैं। तो अभी देखते हैं कि हमारे पास ग्लैंड्स कौन कौन से प्रेजेंट रहते हैं। तो सबसे पहला ग्लैंड जो आता है वो क्या होता है बच्चों? Salivary gland. और Salivary glands हमारे कहां पे प्रेजेंट रहता है? Buccal Cavity में। जैसे कि ये वाला आप देख पा रहे हो, ये तीनों के तीनों क्या होता है? Salivary gland. हालांकि बच्चों ग्लैंड जो है इतना इंपॉर्टेंट नहीं है, बट इनका जो फंक्शन जो होता है ये बहुत ही इंपॉर्टेंट है। Then next हमारे पास आता है the largest gland of the body और which is known as the liver. Liver is the largest gland of the body, बहुत बार आपको पूछा जाता है बच्चों। और ये कहां पे प्रेजेंट होता है? Upper part of the abdomen, abdomen के अपर पार्ट में हमारे पास प्रेजेंट रहता है। और फाइनली हमारे पास और एक ग्लैंड प्रेजेंट रहता है जिसको हम लोग क्या बोल के कहते हैं? पैनक्रियास बोल के कहते हैं, जो कि जस्ट बिलो द स्टमक हमारे पास प्रेजेंट होता है। तो आगे के वीडियो में हम पूरा का पूरा ये जो पार्ट्स है पूरा का पूरा एक एक करके सबके बारे में डिटेल्स पढ़ने वाले हैं। तो let's start with the ingestion process. और इंजेशन हम लोग कहां से करते हैं बच्चों? माउथ से ही करते हैं, माउथ या फिर Buccal Cavity. तो सबसे पहले देखते हैं कि माउथ, जैसे कि आप अपना मुंह खोलते हो बच्चों तो आपको क्या क्या दिख जाते हैं। जैसे हम लोग मुंह को पूरा का पूरा ओपन अप किए तो हमें क्या दिखते हैं? तो सबसे पहले हमें दिखते हैं टीथ, कुछ दांत हमें दिखते हैं, हो गया। टंग यहां पे प्रेजेंट है और अलोंग विद that हमारे पास Salivary glands भी प्रेजेंट है। टंग हो गया, टंग के बाद हमारे पास क्या होता है? Salivary glands प्रेजेंट रहते हैं। तो सबसे पहले क्या होगा? The ingestion, the process of ingestion starts from the mouth. Mouth से ही स्टार्ट होता है। और माउथ में क्या क्या होते हैं बच्चों? आपके टंग होते हैं, टीथ होते हैं और Salivary glands प्रेजेंट रहते हैं। तो चलिए बच्चों एक एक करके सबका स्ट्रक्चर एंड फंक्शन देखते हैं। तो सबसे पहले बात करते हैं टीथ का। तो टीथ क्या है? नॉर्मली आप लोग जानते हो जब भी, भी हम लोग खाना खाते हैं तो दांतों से ही चबाना चालू करते हैं, होता है कि नहीं? तो हम लोग खाना जैसे कि, तो टीथ का काम क्या होगा? जो कॉम्प्लेक्स फूड हम लोग खाए इनको जो स्मॉलर पार्टिकल में तोड़ने का काम किसका होता है? टीथ का ही होता है। और ये प्रोसेस को क्या कहा जाता है? मास्टिकेशन कहा जाता है बच्चों। The process in which the complex food is break, broken down into smaller particle is known as mastication. समझ में आया बच्चों? तो ये प्रोसेस को मैस्टिकेशन कहा जाता है। और आप सबको पता होगा कि हमारा जो ये फिर ह्यूमन में क्या होता है, दो बार टीथ दांत आते हैं हमारा।
तो एक पहला दांत क्या होता है, वो जनरली फाइव टू सिक्स मंथ्स में छोटे-छोटे बच्चों में ही जो है वो अराइज होते हैं, और छह से आठ साल के बाद, छह से आठ साल के बीच में ये क्या होता है, ये झड़ जाते हैं, और उसी टीथ को क्या कहा जाता है बच्चों, मिल्क टीथ कहा जाता है। उसके बाद हमारे पास एक परमानेंट टीथ आते हैं, हो गया। तो परमानेंट तो दो बार होता है, तो नॉर्मली हम लोग जानते हैं जो पहले जो बच्चों में आता है उसको मिल्क टीथ कहा जाता है। आफ्टर एट ईयर हमारे पास जो दांत प्रेजेंट रहते हैं उसी को परमानेंट टीथ कहा जाता है। हालांकि ये अगर परमानेंट भी नहीं होता बच्चों, क्यों नहीं होता, अगर हम हमारे दांत का अगर प्रॉपर केयर नहीं लेते तो चांसेस है कि ये जो है झड़ जाते हैं कभी-कभी। इवन if जैसे एज भी बढ़ते हुए जाता है तो वो दांत जो है वो झड़ भी जाते हैं। हालांकि बट ये हमारे लाइफ टाइम में ज्यादा से ज्यादा टाइम तक रहते हैं बोल के इसको क्या कहा जाता है बच्चों, परमानेंट टीथ बोल के कहा जाता है। तो देख लेते हैं थोड़ा बहुत मिल्क टीथ क्या होता है। ये जनरली छोटे बच्चों में देखने के लिए मिलता है, काम से आपका फाइव टू सिक्स मंथ से स्टार्ट होता है, और इनका नंबर कितना होता है बच्चों, ये ट्वेंटी, लोअर जॉ पे दस और अपर जॉ पे दस टीथ प्रेजेंट रहते हैं। क्लियर है यहां तक? बाद में झड़ जाते हैं। उसके बाद क्या आता है बच्चों, परमानेंट टीथ। परमानेंट टीथ जो रहता है हमारे पास थर्टी टू टीथ प्रेजेंट होते हैं दोनों जॉ पे, लोअर जॉ पे सोलह और अपर जॉ पे सोलह प्रेजेंट रहते हैं। बट यहां पे आप लोग देख पा रहे हो बच्चों कि क्या होता है, हर एक टीथ का जो होता है शेप आपको अलग-अलग दिख रहा होगा। तो टीथ के शेप के हिसाब से या फिर उनके फंक्शन के हिसाब से टीथ को जो है अलग-अलग पार्ट में डिवाइड किया गया है, या फिर बोल सकते हैं कि इन ह्यूमन, ह्यूमन में हमें चार डिफरेंट डिफरेंट टाइप्स के टीथ हमें देखने के लिए मिलते हैं। और वो क्या-क्या होते हैं बच्चों, सबसे पहला जो आता है इंसीजर, देन नेक्स्ट कैनाइंस, इसके बाद प्रीमोलर, इसके बाद आते हैं मोलर टीथ। तो हमारे फ्रंट में जो फ्लैट टीथ जो देखने के लिए मिलते हैं बच्चों, जैसे कि यहां पे आप देख पा रहे हो फ्रंट का जो चार टीथ रहते हैं, लोअर जॉ पे चार और अपर जॉ पे चार, तो इनको क्या कहा जाता है, इनको इंसीजर कहा जाता है। The flat shape teeth lies generally front of the mouth, हमारे मुंह के सामने जो टीथ प्रेजेंट होता है उन्हीं को क्या कहा जाता है, इंसीजर टीथ कहा जाता है। And they are also known as the biting teeth. अगर किसी को काटना है तो हम लोग बेसिकली इसी टीथ का ही इस्तेमाल करते हैं, कटिंग करना है तो हम लोग इसी टीथ का ही इस्तेमाल करते हैं। तो इसीलिए इसको क्या कहा गया, इसको इंसीजर बोल के कहा जाता है। और ये कितने कितने प्रेजेंट होते हैं, four at the lower jaw, चार टीथ जो होते हैं हमारे लोअर जॉ में प्रेजेंट होते हैं और चार जो होते हैं हमारे अपर जॉ में प्रेजेंट होते हैं। देन नेक्स्ट आ जाओ बच्चों, the pointed teeth of human, हो गया, जिसको क्या कहा जाता है, कैनाइंस कहा जाता है। तो ये जनरली क्या कहते हैं, they are also known as the tearing teeth या फिर होल्डिंग टीथ भी इसको कहा जाता है बच्चों। तो ये जो है हमारे में चार देखने के लिए मिलते हैं। चार मतलब कैसे, नीचे दो और ऊपर दो, लोअर जॉ पे दो टीथ हमें देखने के लिए मिलता है, अपर जॉ पे हमें दो टीथ देखने। और ये जो होता है वो शार्पेस्ट टीथ होता है। जितने भी कार्निवोरस ऑर्गेनिजम्स होते हैं बच्चों, इन सबका जो कैनाइंस जो होता है बहुत ही शार्प होता है। लाइक आपका टाइगर, डॉग का ही बात कर लो, आप देखोगे उनका जो कैनाइन टीथ जो होता है वो बहुत ही शार्प एंड पॉइंटेड होता है, क्योंकि ये जो है तो इसको होल्ड करते हैं या फिर टीयरिंग करने में हेल्प करते हैं बच्चों।
देन आ जाओ बच्चों, हमारे पास आता है premolar, just behind the canines. Canine के जस्ट पीछे बच्चों जो टीथ हमारे पास प्रेजेंट होते हैं उसी को क्या कहा जाता है, प्रीमोलर बोल के कहा जाता है। और लोअर जॉ पे चार प्रेजेंट रहते हैं एंड अपर जॉ पे हमारे पास चार टीथ प्रेजेंट होते हैं। तो टोटल नंबर कितना हो गया, प्रीमोलर टीथ का नंबर हो जाता है हमारे पास आठ। और ये जो है वो क्रशिंग, फूड को जो है वो ग्राइंडिंग करने में हेल्प करते हैं। हालांकि यहां पे अगर मोलर टीथ का बात करते हैं, जो लास्ट टीथ, जो आपको लास्ट पार्ट में जो दिख रहा है आपको, ये होता है आपका मोलर टीथ। और these are mean for the, ये प्रीमोलर टीथ क्या करते हैं बच्चों, ये माइनर ग्राइंडिंग होते हैं, ये थोड़ा बहुत आपका जो जितना भी खाना होता है इनको ग्राइंडिंग कर लेते हैं। बट जो फाइन ग्राइंडिंग जो होता है ये किसके हेल्प से होता है, ये मोलर टीथ के हेल्प से ही होता है। समझ में आ गया बच्चों, ये बात जो है थोड़ा सा ध्यान रखना। तो लेट सपोज बच्चों मान के चलो कि what happen if you don't have a teeth, अगर हमारे पास दांत ही प्रेजेंट नहीं रहेंगे तो हम लोग क्या करेंगे, क्योंकि टीथ का इंपॉर्टेंस हम लोग अभी सीख चुके हैं, क्योंकि टीथ जो है हमारे लिए कितना इंपॉर्टेंट है ये तो हमें समझ में आ गया अभी, क्योंकि ये जो है वो हमारे फूड को जो एक्चुअली स्टार्ट, ये फिर इंजेशन प्रोसेस को स्टार्ट ही ये लोग करवाते हैं। बट लेकिन बच्चों क्या होता है, हमारा बैड हैबिट्स के वजह से हो गया, या फिर प्रॉपर केयर नहीं लेने की वजह से, या फिर ठीक तरह से ब्रश ना करने की वजह से हमारे दांत जो होते हैं वो बच्चों खराब होने लगते हैं। और इसी कंडीशन को क्या कहा जाता है बच्चों, टूथ डीके कहा जाता है। लेट्स सपोज देखो, जैसे कि इस फिगर में आप लोग देख पा रहे हो, ये दांत जो है वो सड़ने लगे हैं। तो ये बेसिकली कैसे होता है अभी हम लोग थोड़ा सा देखेंगे। तो क्या होता है बच्चों, हम लोग अगर पूरा का पूरा टीथ का अगर स्ट्रक्चर देखेंगे तो ये अगर होता है वो पूरा का पूरा अगर टीथ, एक हम लोग थोड़ा सा टीथ बनाते हैं और मान के चलो कि अगर हम लोग कुछ खाना खाते हैं तो ये क्या होता है, बहुत बार ऐसे होता है कि जो फूड पार्टिकल्स जो होते हैं ये हमारे दांतों के बीचों बीच चिपक के रह जाते हैं, समझे। और चिपक के रहने के वजह से यहाँ पे क्या होता है, बैक्टीरियल एक्शन यहाँ पे बढ़ जाता है, या फिर मैं बोल सकता हूं कि इसके ऊपर जो है वो बैक्टीरिया जो है वो ग्रोथ होते हैं। और अलॉन्ग विद दैट यहाँ से क्या होता है, दे रिलीज एसिडिक, ये क्या करते हैं आपका जो है वो एसिड कंटेंट रिलीज करते हैं। एंड एज ए रिजल्ट हमारे दांत जो होते हैं ये धीरे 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 खराब होने लगते हैं। और उसी कंडीशन को क्या कहा जाता है बच्चों, टूथ डीके कहा जाता है। मतलब दांत का सड़ जाना, यही होता है आपका टूथ डीके। और जो फूड पार्टिकल आपका चिपक के रह जाता है इसको क्या कहा जाता है बच्चों, प्लैक बोल के कहा जाता है। क्लियर है बच्चों यहां तक? तो टूथ डीके में हम लोग क्या क्या याद रखना है, तो improper cleaning of teeth leads to growth harmful bacteria हो गया। अगर हम अपना दांत ठीक तरह से साफ नहीं कर रहे हैं, खा आपका खाना खाने के बाद मुंह ठीक तरह से नहीं धो रहे हैं, या फिर ज्यादा से ज्यादा चॉकलेट्स अगर खा रहे हैं, ज्यादा से ज्यादा, थोड़ा बहुत से कुछ नहीं होता, तो इसी केसेस में क्या होता है, और वो अगर हमारे दांतों में अगर चिपक के रह जाता है तो वहां पे क्या होते हैं, बैक्टीरिया जो होते हैं वो इंक्रीज होते हैं, और अलॉन्ग विद दैट वो कुछ एसिड रिलीज करते हैं जिसके वजह से हमारा दांत जो होते हैं वो खराब होने लगता है।
तो इसके लिए हमें क्या करना चाहिए, दिन में दो बार जो है वो ब्रश करना चाहिए, खाना खाने के बाद प्रॉपरली हमारे मुंह को जो है वो धोना चाहिए, ताकि none of the food particle stick to our mouth, कुछ भी जो है वो फूड पार्टिकल हमारे दांत में चिपक के ना रहे। तो ये होता है बच्चों टूथ डिके। तो हम लोग पूरा का पूरा टीथ के बारे में पढ़ चुके हैं बच्चों। हमारा खाना अभी जो है वो पूरा का पूरा छोटे छोटे पार्ट्स में कन्वर्ट हो चुका है। अभी क्या, तो अभी बात आता है बच्चों Salivary glands का। तो Salivary glands कितना प्रेजेंट रहता है, सबसे पहले ये बात याद रखना कि the human have three pairs of salivary gland. Human में अगर बात देखा जाए तो तीन पेयर Salivary gland प्रेजेंट रहता है, या फिर हम लोग बोल सकते हैं छह Salivary glands हमारे में प्रेजेंट होता है। जैसे कि इस फिगर में आप लोग देख पा रहे हो, यहाँ पे क्या होता है, ये एक पेयर हो गया, इसके दोनों साइड आपका और एक पेयर रहता है और ये ऊपर वाले एक पेयर, तो तीन पेयर या फिर सिक्स इन नंबर हमारे पास Salivary glands प्रेजेंट होते हैं। तो ये Salivary glands क्या करता है बच्चों, एक सिक्रेशन, एक वाटर लिक्विड सब्सटेंस सिक्रेट करता है, जिसको क्या कहा जाता है आपका सलाइवा कहा जाता है। जो वाटरी सब्सटेंस जो होता है इसको सलाइवा कहा जाता है। और इनमें इसी सलाइवा में एक एंजाइम प्रेजेंट रहता है बच्चों, उसको क्या कहा जाता है, सैलाइवरी एमाइलेज बोल के कहा जाता है। इसमें क्या होता है, इसमें एक एंजाइम प्रेजेंट रहता है जिसको क्या कहते हैं आपका सैलाइवरी एमाइलेज बोल के कहा जाता है। और ये सैलाइवरी एमाइलेज का काम क्या होता है बच्चों, जो हम लोग स्टार्च खाते हैं, जो कुछ भी हम लोग खाते हैं बच्चों, जैसे कार्बोहाइड्रेट खाते हैं या फिर स्टार्च खाते हैं या फिर हमारे माउथ में जब भी चबाते हैं, तो ये क्या करता है, इसी स्टार्च को जो है वो सिंपलर फॉर्म में कन्वर्ट करने में या फिर सिंपल शुगर में कन्वर्ट करने में हेल्प करता है। ये वाला आपको बहुत बार पूछता है बच्चों। तो what is the role of salivary amylase, तो सैलिवरी एमाइलेज क्या करता है बच्चों, इट कन्वर्ट स्टार्च और कार्बोहाइड्रेट इनटू सिंपल शुगर। यहाँ पे सिर्फ शुगर दिया गया तो आप लोग याद रखना सिंपल शुगर में कन्वर्ट करने में हेल्प करता है। क्लियर है बच्चों? तो ये सैलिवरी एमाइलेज एक एंजाइम है जो कि सिक्रेशन होता है सैलिवरी ग्लैंड से। सैलिवरी ग्लैंड कहां पे प्रेजेंट रहता है, हमारे माउथ में प्रेजेंट रहता है। और इसका काम क्या होता है, इट्स रेस्पॉन्सिबल फॉर और it is generally convert the starch into simple sugar में कन्वर्ट करता है। बट अभी बात आ जाता है कि क्या ये सैलिवा को मिक्स कौन करेगा हमारे फूड के साथ। यहाँ पे तो हम लोग लिख दिए कि the chewed food mix with the saliva, but ये मिक्सअप करने का काम किसका होता है, यहाँ पे आ, आ जाता है बच्चों हमारा tongue. Tongue is the muscular organ, ये हमें पता है टंग एक मस्कुलर ऑर्गन होता है। And this tongue is responsible for the mixing of saliva with the chewed food. हमारे जो खाने को हम लोग जो छोटे छोटे पीस में कन्वर्ट कर चुके हैं, जो कि अभी सिंपल हो चुका है, हालांकि पूरा सिंपल नहीं हो चुका है लेकिन सिंपल हो चुका है, उसी को जो है सलाइवा के साथ मिक्सअप करने का काम किसका होता है, टंग का ही होता है बच्चों। समझ में आ गया टंग क्या होता है, ये एक मस्कुलर ऑर्गन होता है। एंड द और एक भी फंक्शन होता है टंग का कि क्या, it is also responsible for the recognising of taste. Tongue के वजह से ही हमें टेस्ट का पता चलता है बच्चों, ये बात याद रखना हमेशा।
अगर टंग नहीं रहता तो हमारा फूड जो है वो सलाइवा के साथ मिक्सअप नहीं हो पाता, हम लोग बात कर नहीं पाते। समझ में आया? और सबसे जो मेजर आपका जो है वो फंक्शन है वो क्या है हमारा, it's responsible for the detection of taste. Taste जैसे कि आपका हम बात कर सकते हैं स्वीट है, सॉल्ट है, सॉर है, बीटर है, स्पाइसी है, ये सारे के सारे जो टेस्ट का जो पता किसके हिसाब से, किसके हेल्प से चलता है, हमें टंग से ही पता चलता है बच्चों। तो इसी के साथ ही बच्चों ये पार्ट को हम लोग यहां तक रखते हैं और हम लोग कंप्लीट कर चुके हैं about the mouth. Next part में हम लोग थोड़ा सा आगे बढ़ेंगे। हमारा माउथ का काम यहाँ पे खत्म होता है बच्चों। दांत जो थे, जितने भी टीथ थे, ये सारे के सारे फूड पार्टिकल को कन्वर्ट किए छोटे छोटे पार्ट्स में, उसके साथ सलाइवा मिक्सअप हो गया और सलाइवा और क्या करता है, जितने भी स्टार्च थे उनको शुगर में कन्वर्ट कर दिया और उनको हेल्प कौन किया, टंग हेल्प किया। अभी हमारा खाना जो है वो धीरे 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 नीचे आएगा बच्चों। तो मिलते हैं बच्चों नेक्स्ट वीडियो में इसी टॉपिक को आगे बढ़ाते हुए, तब तक के लिए बाय बाय।